तो बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class ninth subject social science के last year annual question paper को विद सॉल्यूशन। ठीक है, question paper देखकर आप पैटर्न समझ सकते हो, सेम पैटर्न में आपका पेपर आएगा और प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि साथ में सॉल्यूशन डिस्कस करूंगा। और आपको प्रैक्टिस पेपर तैयार करना है तो वो भी अपलोड है, कमेंट में प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, देख लो। और सबसे इम्पोर्टेंट जो आपने पेपर दिया मैथ का, दोनों शिफ्ट के आंसर अपलोड हैं पूरे पेपर के, तो आप कमेंट में लिंक मिलेगी, ओपन करके देखकर चेक कर सकते हो कि आपने कितना राइट किया कितना रॉन्ग किया। ठीक है, तो क्वेश्चन पे आ जाओ, ये morning shift का है। ठीक है, section A question one, Karl Marx के अनुसार पूंजीपतियों के साथ होने वाले संघर्ष में जीत अंततः होगी, किसकी होगी? शासकों की, मजदूरों की, सामंतवादियों की या फिर पूंजीपतियों की? तो राइट आंसर आपका है बी, मजदूरों की। ठीक है, यानी वर्कर्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू है, यहाँ पर मेंशन किया गया है 1970 के दशक में विश्व बैंक ने कागज उद्योग को लुगदी उपलब्ध करवाने के लिए भारत के किस क्षेत्र में साल वनों के स्थान पर देवदार के वन लगाने का प्रस्ताव दिया, जिसे स्थानीय पर्यावरणविदों के विरोध के कारण रोका गया? ए ऑप्शन है बस्तर, बी है पहलगाम, सी है कोडरमा और डी है जामताड़ा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ए है, बस्तर। ठीक है, कौन सा ऑप्शन राइट है? ए। ठीक है, बस्तर। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला वन महानिदेशक था? डायट्रिच ब्रैंडिस, सरगुजा के महाराज या फिर जॉर्ज यूल या फिर सुरोंटिको समीन। तो राइट आंसर आपका ए है, डायट्रिच ब्रैंडिस। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर फोर, कार्यशील पूंजी का एक उदाहरण है औजार, नकद मुद्रा जिसे आप नगद मुद्रा बोलते हो, मशीन या फिर भवन। तो राइट आंसर है नकद मुद्रा यानी कि कैश, जिसे आप नगद मुद्रा बोलते हो। ठीक है, question five A B C D में आंसर देना है। संकल्पना सा, अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियां अरब सागर में गिरती हैं, तो गलत है। अगर सा गलत है तो का को देखो मत, आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और एक बार का भी चेक कर लो, लिखा है प्रायद्वीपीय पठार का ढाल पूर्व की ओर है, ये सही है। ठीक है, तो अगर आपका सा गलत है तो डी ऑप्शन होगा। ठीक है, संकल्पना सा गलत है परंतु कारण का सही है। ठीक है, डी। अगला Question number six, same A B C D में आंसर देना है। ठीक है, संकल्पना सा सार्वजनिक वितरण प्रणाली खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने की दिशा में भारत सरकार द्वारा उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम है। ठीक है, तो ये आपका बिल्कुल सही है। कारण का सरकार विनिमय राशन की दुकानों के माध्यम से समाज के गरीब लोगों को खाद्यान्न वितरित करती है, ये भी सही है और इसीलिए ये कदम उठाया गया है। तो मतलब कारण संकल्पना की व्याख्या कर रहा है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, सिक्स में आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, संकल्पना सा सन 1600 में भारत के कुल भूमि क्षेत्र के लगभग छठे हिस्से पर खेती होती थी। बिल्कुल सही। कारण 19वीं शताब्दी की शुरुआत में औपनिवेशिक सरकार ने जंगलों को उत्पादक समझा, ये आपका गलत है। तो जहाँ पर संकल्पना सही हो कारण गलत हो वहाँ पर हम लगाते हैं सी। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। अगला, ठीक है, सेवेंथ में C. Question number eight, A B C D में आंसर देना है। फिर से संकल्पना, हमारा संविधान हमें मौलिक अधिकार प्रदान करता है, बिल्कुल सही। कारण, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार है नहीं, गलत है, ये मौलिक अधिकार नहीं है। तो यहाँ पर भी सा सही है, का गलत है, तो सी हो जाएगा। ठीक है, आठवें में सी। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी में बहती है? महानदी, कृष्णा, गोदावरी या फिर तापी? तो राइट आंसर डी है, तापी। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर टेन, मौसमी बेरोजगारी की समस्या मुख्यतः डैश क्षेत्र में पाई जाती है। कहाँ पर? कृषि, व्यापार, बैंकिंग या फिर संचार। तो राइट आंसर ए, कृषि। ठीक है, एग्रीकल्चर। अगला इलेवन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी लोकतंत्र की एक विशेषता है? सेना द्वारा नियुक्त शासक या फिर स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव या फिर सिर्फ अमीरों को वोट देने का अधिकार या फिर मौलिक अधिकारों का अनादर। तो ये आपके तीनों रॉन्ग हैं। ठीक है, राइट आंसर आपका बी है, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव। ठीक है, इंग्लिश में भी same, free and fair elections, B option right है। Question number twelve, question number twelve, असंगत मिलान की पहचान कीजिए। ठीक है, मतलब कौन सा गलत है? ए ऑप्शन है अंत्योदय अन्न योजना, गरीबी रेखा के ऊपर यही गलत है आपका। ठीक है, बाकी अन्नपूर्णा योजना, निर्धन वरिष्ठ नागरिक सही है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम योग्य परिवार ये भी सही है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली सर्वजनीन ये भी सही है। तो, तो कह रहा है कि असंगत मिलान की पहचान करना है, तो ये आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन खाद्य असुरक्षा का सही उदाहरण है? पहला, ऐसी स्थिति जहाँ माता-पिता अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाते हैं। दूसरा, ऐसी स्थिति जहाँ बीमार लोग इलाज का खर्च नहीं उठा सकते। तीसरा, ऐसी स्थिति जहाँ लोग भोजन का खर्च नहीं उठा सकते। चौथा, ऐसी स्थिति जहाँ लोग कार का खर्च नहीं उठा सकते। तो यहाँ पर खाद्य असुरक्षा की बात कर रहा है, ठीक है, यानी तो यहाँ पर आ जाएगा आपका सी ऑप्शन, ऐसी स्थिति जहाँ लोग भोजन का खर्च नहीं उठा सकते। ठीक है, ये आपका थर्टीन का आंसर होगा, ये चीज़ ध्यान में रखना। क्लियर है, तो इसमें आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला question number fourteen, question number fourteen, Bharat के आकार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो सी ऑप्शन राइट है, मकर रेखा भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करती है। ठीक है, ये आपका गलत है। ठीक है, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला, अगला क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मैंने the long walk to freedom नामक आत्मकथा की रचना की, मेरा नाम बताइए। तो मतलब किसने लिखा the long walk to freedom? Nelson Mandela ने। ठीक है, बी ऑप्शन आपका राइट है यहाँ पर, नेल्सन मंडेला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक कार्यपालिका का उदाहरण नहीं है? राजनीतिक कार्यपालिका का उदाहरण नहीं है। तो यहाँ पर आपका प्रधानमंत्री ये भी है, राष्ट्रपति ये भी है, कैबिनेट मंत्री ये भी है, करण नहीं है तो संयुक्त सचिव ये नहीं है। ठीक है ना, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में। अगला क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पालमपुर गांव में डैश प्रमुख उत्पादन क्रिया है।
परिवहन, व्यापार, डेयरी या फिर खेती। तो आपको पता है कृषि यानी कि खेती, सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, फार्मिंग। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत में लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? पंद्रह वर्ष, बीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट होगा, पच्चीस वर्ष। लोकसभा के लिए पच्चीस, राज्यसभा के लिए आप तीस लिखोगे, ये चीज़ ध्यान में रखना। ठीक है, सी ऑप्शन ट्वेंटी फाइव ईयर्स। ठीक है, अगला देखो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पाक जल संधि स्थित है कहाँ पर? भारत और बांग्लादेश के मध्य, भारत और पाकिस्तान के मध्य, भारत और मालदीव के मध्य, भारत और श्रीलंका के मध्य। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट होगा, भारत और श्रीलंका के मध्य। ठीक है, यहाँ पर डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, इंडिया एंड श्रीलंका। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव करवाने की जिम्मेदारी किस संस्था की है? कौन सी संस्था स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाती है? राज्यसभा, लोकसभा, उच्चतम न्यायालय, तीनों गलत हैं। राइट आंसर आपका है भारत चुनाव आयोग, जिसे निर्वाचन आयोग भी बोलते हैं। ठीक है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्लियर है? Election commission of India, A option right है। तो टोटल मैंने सेक्शन ए कंप्लीट कर दिया। अब पूरे पेपर के सॉल्यूशन के लिए आपको कमेंट चेक करना है, वहाँ पर आपको आंसर मिलेगा। और क्वेश्चन यहाँ से आप देख सकते हो, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four question देखते चलो। पूरे पेपर के आंसर के लिए कमेंट को चेक करो। ठीक है, सबसे ऊपर लिंक पेस्ट है, ओपन करोगे तो पूरे पेपर के आंसर की वीडियो आपको मिल जाएगी। ठीक है, और वहाँ से आप देखकर तैयार कर सकते हो। तो क्वेश्चन देख लो। ठीक है, बाकी जो भी पेपर आपके होते हैं सबके आंसर पेपर के बाद अपलोड हो जाते हैं इस चैनल पर, तो चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आप आसानी से अपने आंसर मैच कर सको कि आपने कितना राइट किया है, कितना रॉन्ग किया है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखना। और लास्ट ईयर के सभी पेपर दोनों शिफ्ट के विद सॉल्यूशन अपलोड है, एनुअल और इस सेशन का मिड टर्म पेपर भी अपलोड है विद सॉल्यूशन दोनों शिफ्ट के, तो देखकर उसकी भी प्रैक्टिस कर सकते हो। बाकी एसएसटी के लिए प्लेलिस्ट देख लो, आप प्रैक्टिस पेपर की भी तैयारी कर लो, अपलोड है। ओके, ये चीज़ ध्यान में रखना। क्लियर है? वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हो ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो टोटल ट्वेंटी टू पेज का ये question paper था। ठीक है, कंप्लीट हुआ। कमेंट में लिंक मिलेगी, ओपन करके पूरे पेपर का आंसर देख लो। मिलते हैं अगली वीडियो में। टोटल इतना ही था। Thank you for watching.